दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में ऊपर कंट्रोल सेंटर में आपको hotspot का कोई भी आइकन जो है वो नहीं दिख रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं hotspot का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है, तो आप इसको कैसे सही करेंगे कि यहाँ पे आपके में hotspot का ऑप्शन आने लगे। अगर आपके में यहाँ पर नहीं आ रहा है तो आप सेटिंग से वैसे hotspot ऑन कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम दिखा देते हैं आपको, आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाइए। सेटिंग्स में आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा और आपको एक ऑप्शन दिखेगा कनेक्शन एंड शेयरिंग का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा पोर्टेबल hotspot का, आप इस पर क्लिक करिए और यहाँ से आप अपने hotspot को ऑन कर सकते हैं अपने फ़ोन में। या फिर आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ से सेटिंग्स में भी ऊपर लिख करके सर्च कर सकते हैं। जब आप यहाँ पर पोर्टेबल hotspot या फिर hotspot लिख करके सर्च करेंगे तो आपको जो है यहाँ पे ये इस टाइप से दिखा देगा पोर्टेबल hotspot. आप इस पर क्लिक करिए, ये ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे क्लिक करके ऑन कर सकते हैं। अब अगर आपके में ऊपर नहीं आ रहा है तो ऊपर आपको यहाँ पे लाने के लिए क्या करना है, आपको साइड में एक एडिट का आइकन टाइप से दिखेगा या फिर ये पेंसिल टाइप से हल्की सी दिख रही है, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करेंगे तो नया इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको अवेलेबल टूगल्स करके दिखा रहा होगा, आप इस पे इस पे क्लिक करके इस टाइप से ओपन कर लीजिए ऊपर की ओर करके, और यहाँ पर आपको एक hotspot का ऑप्शन दिखेगा, आपको hotspot पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे जो आपको प्लस का ऑप्शन दिख रहा है इस पे, ठीक है, तो जब इस पे आप क्लिक करेंगे तो ये ऊपर ऐड हो जाएगा। यहाँ पे आपको यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है और अब आपके में hotspot का ऑप्शन आ जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे आ गया। अब आप इस पे क्लिक करके hotspot को ऑन कर सकते हैं या फिर ऑफ कर सकते हैं। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।